Have a good day. इज्राइल रो पैलेस्टेनी लडाकु समुह हमासलाई सांतिपुन बार्तामा आउन स्वयुक्त राष्ट संको आग रहुआ। इज्राइल मार है का नेपाली हरु लाइलीन तेस्तर्फ जानु भाय को थियो। इज्राइल रो पैलेस्टेनी लडाकु समुह हमासलाई स्वयुक्त राष्ट संको आग रहुआ। वहारु को सब नेपाल ल्याउन का लागी इज्राइल सरकार संग समुन नय भायरु है को पनी वहाले जानकारी दिनु भायो। कोशी प्रदेश को मुख्यमंत्री का लागी प्रदेश प्रमुक समक्ष दुईजना को दावी पेस भाय को था। पास बमोजिम सरकार गठन करना प्रदेश प्रमुक भात दिये को समय भन्दा एक दिन अगी दुईजना प्रदेश सभास दस्यले मुख्यमंत्री मा नियुक्त का लागी दावी पेस गरनु भाय को हो। गठबंधन दलका सिर्ष नेता हरो बीच ही जो काठमांडो मा भाय को सहमती अनुसार नेकपा मावबादी केंद्र समसदी दलका नेता इंद्र बहाद्दूर आंग बोले प्रदेश प्रमुक परशुराम खापुंग समक्ष दावी पेस गरनु भायो। गठबंधन दलका नेता को समर्थन रहाई को पत्र सही दावी पेस गरनु भाय को छा। गुणात्मक सुधार आवस्यक भाय को बतावनु भाय को छा। बईठक मां सिच्छा बिज्यांत था प्रवीधी मंत्री असोक कुमार भाय ले पेस करनु भाय को विद्यालय सिक्षा बिधेकलाई दफाबार चलफल का लागी सम्बंधित समीती मां पठाईयोस बन्ने प्रस्ताप सर्व सम्मीती ले सुईकरेत गरेको हो। तेसेगरी बईठकले आकस्मिक समयमा राष्ट्य सोतंत्र पाठीका। सभापती रवी लामी चानेले भारतका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी को नेपाली भूमी गुंजी ब्रहमण सम्मंधमा सरकार को जवाप माग गर्न भायो। सभापती लामी चानेले भारतका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ले भ्रहमण गर्न भाय को छेत्र नेपाली भूमी रहाईको र नेपाल को नक्सामा समेत समेचियेक उल्लेक करदै नेपाली भूमी मा भारती अप्रधानमंत्री को भ्रहमण को बारेमा स्वरकार ले स्प प्रतिनिदी सभाक और को बैटक भोली 202 बजे बसने छा। प्रतिनिदी सभाक और को बैटक भोली 202 बजे बसने छा। प्रतिनिदी सभाक और को बैटक भोली 202 बजे बसने छा। समाचार वेडियो नेपाल बाता सुन्दे हुनोंच अब केही बेर बिग्यापनर संदेश। द्याडी इंडिया जानी मौमी चाहिना जानी। दुबई जना फेस्बुक र भाइबर माँ जीरो। बिला बिला मा कुरा गर ना क्या ही समस्या थाईना। वोरा बने औनी कुसरे चलोनेची था था था। किन था ना उनू यो शेवा एक्टिबेट गर ना लाई इस्टार चौद पंद इस्टार साथ रहा स्टायल गर नू पर छा। रो उते बाट रिचार्ट गर्ण बनी मिलचा, तीमेर लाई बनी अरुकुरा था पाउना मन्छा बने नेपाल टेलिकम को मोबाईलेव्स अधवा वेबसाइड एरे हुन्चा नेपाल टेलिकम राष्ट्र को संचार अब बाकी समाचार खिने फैसला गरी सकेकोर, नजीर का रूप मा रहने भाय का कारण रिगल बीरुद्ध का मुद्धा आफवरुले हेरन नमिलने भन्दै आफवरुब बाहेक को पुर्ण इजलास मा पठाउना आदेश दियेको हो रिगल बीरुद्ध को सो मुद्धा मा कार्तेक चौद गतेलाई पेशी तो कियेको छा नेकपाई की कृत समाजबादी का अधेक्ष्य माधवकुमार नेपारले किर्शी लाई उद्धम संग जोलना सके मात्रे देश सम्रिद्ध हुने बताउनु भायको छा पाचिको मेची महाकाली जागरण वियान का क्रम मा कईलाली को ठीकापूर मा आयोजित जनसभामा अधेक्ष नेपारले रोजगारी कई कारण दक्ष जनसक्ती बिदेश पलायन हुने कार्य रोकन का लागी सरकार गंभीरुनु पर्ने र किर्शी छेत्र का विकास मा आगाम यात्रा तय करनो को विकल्पन भायको बताऊनु भायो। बाके का प्रहरी प्रवक्ता डिस्पी नारायन डागी ले जानकारी दिनु भायो। बिद्धुत सट भायरा आगलागी भायको अनुमान करियेको छा। इस्राइल ले गाजा छेत्रमा आफनो आक्रमर्तिब्र रूपले बढ़ायको छा। लफ्टिनेंट कर्नल जोनाथन कोनरिकस का अनुसार इस्राइल ले आफनो दक्षुनी सिमानामा नियमीच सेनासंगई तीन लाक वंदा बढ़ी जगेडा स्वैनिक तैनात गरेको छा। साथई पैलेस्ट्राइन ले बंदक बनायका अफना नागरिक को रिहाई न गरे सम्मा खाद्यान न इंधन लगायत का अत्यावस्चक सामगरी माथिको प्रतिबंधा जारी रहने इस्राइल ले जनायको छा। साथई बीज 11 राष्ट्राशंग ले इस्राइल र पैलेस्ट्रेनी लडाकु सम्मुह हमासलाई सांतिपुन बार्तामा आउना आगरह गरेको छा। राष्ट्रसंग मुख्यालवे मा एक भीडियो संदेश मा बोलदई महासचीब एंटोनियो गुट्रेस ले दंदलाई खमकरन समाधान को पाया खोजन अपिल कन भायो। अब मौसम सम्मंधी जानकारी। आज देश को पहाडी भाग का साथ है अन्य भाग मा आमसिक बदली रही कोशी बागमती र गंड़की प्रदेश का कही स्थान र अन्य प्रदेश का पहाडी भाग का एक दो इस्थान मा मेग गर्जन चट्यांग सई तलका देखी मध्यम बरसा हुने जलत था मौसम बिग्य प्रशारन का प्रमुक्समाचार फेरी एक पटक। प्रमुक्समाचार फेरी एक पटक।